Hello students, welcome to the PNT coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले एक क्वेश्चन जिसमें बोला गया है what is National Alliance for People's Movement NAPM। तो इस क्वेश्चन का मतलब है ये जो NAPM है जिसका फुल फॉर्म है National Alliance for People's Movement, ये क्या है? तो स्टूडेंट्स ये जो NAPM है ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक संगठन है। और यहाँ पे एक वर्ड आया है अलायंस। अलायंस का मतलब क्या होता है? गठबंधन। गठबंधन यानी कि जब दो या दो से ज्यादा ऑर्गेनाइजेशन, टीम्स, संगठन मिलती है तो उसको हम बोलते हैं अलायंस। तो ये NAPM क्या है, तो चलिए समझते हैं इसके आंसर को। तो ये जो NAPM है, National Alliance for People Movement, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक संगठन है। किस चीज का संगठन है? अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस का, अलग अलग संगठनों का संगठन। यानी कि समझिए इस चीज को, ऑलरेडी यहाँ पे बहुत सारे संगठन थे, ऑर्गेनाइजेशंस थे, ओके। तो ये जो ऑर्गेनाइजेशन थे इन सभी का मिला करके एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया, ओके। बहुत सारे अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन का, संगठनों का एक बड़ा सा संगठन बनाया गया, एक बड़ी सी ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई, उसी का नाम दिया गया NAPM, that is National Alliance for People's Movement. इतना क्लियर है स्टूडेंट्स? तो वही यहाँ पे बोला गया है कि ये एक ऑर्गेनाइजेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस है, संगठनों का भी संगठन है। तो यहाँ होता क्या है स्टूडेंट्स, बहुत सारे अलग अलग जो मूवमेंट ग्रुप्स होते हैं, मूवमेंट यानी कि आंदोलन करने वाले लोग जो होते हैं उनका जो ग्रुप होता है, जैसे ये ग्रुप था, ये ग्रुप था, ये ग्रुप था, ये ग्रुप था, तो ऐसे अलग अलग बहुत सारे मूवमेंट के ग्रुप्स होते हैं, आंदोलन वाले लोगों के ग्रुप्स होते हैं जो कि स्ट्रगल करते हैं, संघर्ष करते हैं किसी पर्टिकुलर इशू के लिए। कोई भी उनका मुद्दा होता है, कोई भी प्रॉब्लम होती है, उसके लिए वो बहुत स्ट्रगल करते हैं, लड़ाई करते हैं, संघर्ष करते हैं। तो ये जो ग्रुप्स हैं, जो मूवमेंट ग्रुप्स हैं अलग अलग, ये इस NAPM organisation का हिस्सा होते हैं, कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं, यानी कि हिस्सा होते हैं। इस बड़ी सी ऑर्गेनाइजेशन जो कि NAPM है, इसका एक हिस्सा होते हैं ये मूवमेंट ग्रुप्स, कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं, वही बोला गया है। तो अब ये NAPM करता क्या है, उसके लिए देखिए, समझिए इस चीज को कि NAPM जो है वो कोऑर्डिनेट करता है। तो यहाँ पे कोऑर्डिनेट का मतलब है कि वो निर्देश करता है, डायरेक्शन देता है कि कब किस ग्रुप को क्या करना है, सब मिलकर के जो उनकी एक्टिविटीज हैं, जो भी वो काम कर रहे हैं, तो वो उनको कब करना है। अब देखिए होता क्या है स्टूडेंट्स, अगर देखिए मान लीजिए ये एक ग्रुप है, ये भी वही चीज पाना चाहता है, ये भी वही चीज पाना चाहता है, यानी सभी ग्रुप का जो टारगेट है उन सबका उद्देश्य, एम या ऑब्जेक्टिव जो है वो सेम है, लेकिन अगर सब लोग अलग अलग टाइम पे करेंगे तो सरकार को ये दिखेगा नहीं, या फिर सरकार पर इसका असर नहीं होगा, गवर्नमेंट को कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। लेकिन वही चीज NAPM करता है कि इन सभी ऑर्गेनाइजेशन को एक साथ वो गाइड करता है कि अब आप ये काम करिए। तो उस समय क्या होता है कि बहुत सारे लोग, लार्ज नंबर ऑफ पीपल, यानी कि बहुत सारे लोग जब एक साथ मूवमेंट करते हैं हमारे देश में, तो सरकार पर उसका असर दिखता है और सरकार को अपने फैसले या जो उनकी पॉलिसीज है उनको चेंज करने को मजबूर होना पड़ता है। तो ये सारी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं इनको गाइड करने का, कोऑर्डिनेट करने का काम कौन करता है? वो करता है NAPM, that is National Alliance for People's Movement. तो इन समरी स्टूडेंट्स, NAPM क्या है? ये ऑर्गेनाइजेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस है, संगठनों का भी संगठन है, जो कि अलग-अलग जो मूवमेंट के ग्रुप्स हैं जो कि स्ट्रगल कर रहे होते हैं किसी एक पर्टिकुलर इश्यूज पे या प्रॉब्लम्स पे, तो यही उनके कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं, हिस्से होते हैं इस ऑर्गेनाइजेशन के, जो कि कोऑर्डिनेट करता है, गाइड करता है, दिशा दिखाते हैं कि जो भी आप एक्टिविटीज कर रहे हैं वो कब करना है। तो इससे क्या होता है, जो लार्ज नंबर ऑफ पीपल जो होते हैं, लोग जो होते हैं, वो एक साथ हमारे देश में आंदोलन करते हैं, जिसका असर सरकार पे होते हुए दिखाई देता है। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? आई होप स्टूडेंट्स आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।